पूरत कपड़ा बजार में परती दिन चार करोड मिटर कपड़े का प्रोडक्शन होता है उसके अंदर हम लोगों में साथ लाग लूम्स एक लगदस जार एम्प्रोडी मसीन चार सो प्रोसेस हाउस और पैसे डजार टेडर से स्विशन जो हमारी संस्ता के हैं इस सब मिलकर क परती दिन 4 क्रोड मिटर कपड़ा बनाते हैं और 4 क्रोड मिटर कपड़ा हमारे टेडर स्वाई बेशते हैं आज जन तक आजादी के बाद कपड़े कभी भी कपड़े कभी टेक्स नहीं था वन टाइम यान पे टेक्स ले लिया जाता और बाकी को हमेशा लोगों को लोटी कमाने के लिए लगे हुए हैं अब इसने बड़े अन और्गनाइज सेक्टर के अंदर जब टेक्स लगाया तो हम मेरे चोटे-चोटे वेपारियों में तथा चोटे-चोटे वीवर्स में चोटे-चोटे एंब्रोडरी में तथा रोजाना की दाल रोटी कमा करके ख धंदा कम हो रहा है आज 500 रुपए का यह लग्टिक खरीडने में ने गया उसमें 140 रुपए जीएश्टी लग गई पार्सल का धंदा करते हैं पार्सल में कमाई नहीं होती है हमारी एंसलेशन के मारफत हम लोगों ने सरकार से यहां जाकर के बाचीत भी की उसमें 20 दिन का यहां सूरत का अंदोलन भी हुआ परन्तो उस समय सरकार जब जीएश्टी लाई उसको किसी भी तरीके से वेपारी की बात को सुनना नहीं था और हालात आज की तारीक में यह है कि जो 4 करोड मिटर कपड़ा परती दीन हमारा सूरत में बंता था वो 10.50 करोड मिटर कपड़े के प्रोडक्शन बेर आ गया GST को कपड़े पर लाद दिया गया, इससे जो कपड़ा व्यापारी है, जो छोटे-चोटे व्यापारी है, वे सरकार के प्रती आक्रोश में अवश्य थे, इसमें तो कोई संदे नहीं है, और सरकार ने हमारी बात सुनना भी गवारा नहीं समझा, हमारी बातों को नजर अंद एक बात ये अच्छी तरह आ गई है, कि ये सरकार हमारे वेपारी बर की अगर नहीं सुनती है, तो इनका दिमाग ठिकाने के लिए एक बार कहीं ने कहीं हमें, अपना वेपारी बर का प्रत्यूदित आये, या कहीं और जोगे वोट करना पोड़े तिस सरकार को सबग देना अभी ये टंबू भर कर जाएगा, सारा टांपोर करोड़ा जा रहा है, पांच पुलिस चोकी को हमको समालना पड़े गा तब ये माल पू कर पाएंगे जो सरकार ने भी 28% से जो 18 किया कई आइटम से, वो सरकार की मजबूरी है, अभी गुजराज एलेक्शन है, हम सरकार से बालबार ये है कि रजवात कर रहे हैं कि आप इसका सरलिकरन कीजिए, आप सरलिकरन करोगे तो हम व्यापार कर पाएंगे, आप तो हमारे हाथ पेर बा हो रहा है, ये निस्तित वाद है, टेक्स्टाइल के वेपरी हमेशा वार्ति-जनता पार्टी के साथ में रहे, लेकिन इस बार ऐसा संभव नहीं है,